नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल नॉलेज साथी पर। खांसी और जुकाम एक आम बीमारी है जिससे हर इंसान अपने जीवन में कई बार पीड़ित होता है। इस दुनिया में लगभग हर व्यक्ति को कई बार खांसी जुकाम की समस्या का सामना करना पड़ता है। खांसी जुकाम की समस्या ज्यादातर कम उम्र के लोगों में होती है, खासकर बच्चों में। बहुत से लोग अक्सर खांसी और जुकाम को हल्के में लेते हैं। सामान्य सर्दी और खांसी मुख्य रूप से एक सप्ताह के भीतर हमारे शरीर से दूर हो जाती है। हालांकि अनौपचारिक खांसी और सर्दी गंभीर समस्या पैदा कर सकती है और हमारे शरीर में कई जटिलताओं को बढ़ावा दे सकती है। लगातार खांसी और बुखार तपेदिक और अस्थमा सहित कई गंभीर बीमारियों का संकेत हो सकता है। खांसी जुकाम की समस्या को कुछ आसान से घरेलू नुस्खों से आसानी से ठीक किया जा सकता है। खांसी और जुकाम के लक्षण क्या हैं? भरी हुई और बहती नाक, गले में खराश, कंजेशन और खांसी, छींक आना, हल्का बुखार, सिरदर्द, फोकस में कमी, कान भरे होने का एहसास। खांसी और जुकाम का क्या कारण है? कब्ज, गीले बाल, जमे हुए भोजन का सेवन, कोल्ड ड्रिंक और जूस पीना, ठंडा मौसम, वायरल संक्रमण या फ्लू, पेट की गैस, खराब मौसम की स्थिति, अपने चारों ओर धूल धूल। खांसी जुकाम का घरेलू इलाज। सामग्री: लहसुन, शहद और नींबू का रस। स्टेप वन, एक चौथाई चम्मच लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच शहद और दो चम्मच नींबू के रस के साथ लें। स्टेप टू, इन सभी सामग्रियों को अच्छी तरह मिलाकर एक महीन पेस्ट बना लें। निर्देश: इस मिश्रण का सेवन तब तक करें जब तक सर्दी की समस्या दूर न हो जाए। खांसी जुकाम के लिए यह घरेलू उपाय नियमित रूप से अपनाएं। सामग्री: दालचीनी पाउडर और गर्म पानी। स्टेप वन, एक गिलास गर्म पानी और एक बड़ा चम्मच दालचीनी पाउडर लें। स्टेप टू, एक अच्छा मिश्रण प्राप्त करने के लिए दोनों सामग्रियों को अच्छी तरह मिलाएं। निर्देश: इसे गर्मा गर्म पिएं और इसे नियमित रूप से दिन में दो बार पिएं। सर्दी के शुरुआती चरण के लिए यह घरेलू उपाय बहुत कारगर है। सामग्री: हल्दी पाउडर, काली मिर्च पाउडर, कद्दूकस किया हुआ गुड़ और दूध। स्टेप वन, एक गिलास दूध लें और उसमें एक चुटकी हल्दी पाउडर और काली मिर्च पाउडर मिलाएं। स्टेप टू, दूध को हल्दी और काली मिर्च के साथ उबालें और अंत में मीठे स्वाद के लिए एक बड़ा चम्मच कद्दूकस किया हुआ गुड़ मिलाएं। निर्देश: इस मिश्रण या हल्दी दूध हल्दी दूध को सोने से पहले नियमित रूप से पिएं। यह घरेलू उपाय भारतीय माताओं का सबसे पसंदीदा और इस्तेमाल किया जाने वाला घरेलू उपाय है। सामग्री: नमक और पानी। स्टेप एक, एक गिलास पानी लें और इसे गर्म करने के लिए गर्म करें।
स्टेप दो, इसमें एक बड़ा चम्मच नमक डालें और इसे अच्छी तरह से मिलाकर एक अच्छा मिश्रण बना लें। निर्देश, इस गर्म नमकीन पानी से नियमित रूप से दिन में दो या तीन बार गरारे करें। खांसी और जुकाम के लिए यह घरेलू उपाय खांसी और सर्दी के लिए सबसे अधिक इस्तेमाल किए जाने वाले घरेलू उपचारों में से एक है। सामग्री, गुड़, अदरक पाउडर और हल्दी पाउडर। स्टेप वन, दो बड़े चम्मच कद्दूकस किया हुआ गुड़, दो बड़े चम्मच अदरक पाउडर और एक चुटकी हल्दी पाउडर के साथ लें। स्टेप टू, इन सभी सामग्रियों को अच्छी तरह मिलाकर इनका एक अच्छा मिश्रण बना लें और फिर मिश्रण की कैंडी बना लें। निर्देश, कैंडी बॉल्स को अपने मुंह में रखें और धीरे-धीरे इसकी परतों को चूसें। खांसी और जुकाम के लिए यह घरेलू उपाय दिन में दो या तीन बार नियमित रूप से अपनाएं। जुकाम में आपका खान-पान, आधा चम्मच मूली के बीजों का चूर्ण शहद के साथ चाटें। पके हुए अमरूद को उपलों की आग में हल्का भूनकर खाएं। जीरे का चूर्ण घी और शक्कर के साथ मिलाकर खाएं। इससे नाक से पानी बहना कम होता है। जायफल को पीसकर इसकी एक चुटकी की मात्रा को दूध में मिलाकर पिएं। गुड़, घी और औंठ को समान मात्रा में लेकर मिला लें। इसे गर्म करके रात को सोते वक्त एक चम्मच की मात्रा में लें। जुकाम में परहेज, ठंडी एवं बांधी चीजों का सेवन बिल्कुल न करें। दही और चावल का सेवन कम करें। कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम, बहुत ठंडा पानी और बर्फ से बनी चीजों को नहीं खाना चाहिए। बासी भोजन बिल्कुल ना करें। जंक फूड और तेलीय भोजन का सेवन ना करें। मौसमी फल एवं सब्जियों का सेवन करें। तो ये था हमारा आज का वीडियो। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।